पाकिस्तान गई अंजू को लेकर पहले से ही कई तरह के सवाल उठ रहे थे उसने पाकिस्तान से लोटने का वादा भी किया थे लेकिन अब अंजू के वीजा के वॉम कॉपी सामने आने के बाद अंजू का सबसे बड़ा जूट पकड़ा गया है न्यूजेट इंडिया के वीजा के वॉम की कॉपी मौजूद है हमारे पास जिसकर साफ साफ दिखा है कि वो शादी करने के लिए पाकिस्तान जाना चाहती है यानि अंजू के अब तक के दावे छूटे साबित हो रहे हैं अंजू अपने पती और बच्चों को छोड़कर पाकिस्तान चली गई है और वहां उसने शादी भी करनी है लेकिन अंजू ने जिस तरीके के बयान दिये उसमें उसने शादी की बात से इनकार किया है लेकिन अब जो दस्तावेज सामने आ रहे हैं वो सीधे सीधे ये बता रहे हैं कि अंजू जूट बोल रही है और ये तस्वीर किस तरीके से ये तमाम दस्तावेज बताते हैं कि अंजू जूट बोलकर पाकिस्तान गई थी तो ये वीजा एप्लिकेशन फॉर्म है जिसमें लिखा हुआ है जो परपस पूछा जाता है कि जाने का मकसद क्या है उसमें अंजू ने लिखा है कि वो शादी के लिए पाकिस्तान जा रही है और अंजू पर उठ रहे इन तमाम सवालों के पीच अब निकाह नामा भी सामने आ चुका है निकाह नामे के मताबिक अंजू ने 25 जुलाई को नसुलाई से निकाह किया था नियूज 18 इंडिया के पास निकाह नामे की कौपी भी मौजूद है जिस पर अंजू यानि फातिमा और पाकिस्तान में उसके पती नसुलाई के दस्तखत मौजूद है पाकिस्तान में उसने इसलाम धर्म अपना लिया है और इसलाम कुबूल करने के बाद उसने अपना नाम फातिमा कर लिया पाकिस्तान में अंजू ने अब तक जितने भी बयान दिये हैं वो सवालों के घेरे में हैं शिरुआत में अंजू ने जिसे अपना दोस्त बताया उससे अब निकाह करने की खबर साथ में आई अंजू ने भारत में रहते हुए पाकिस्तान के वीजा के लिए कब अपलाई किया? वीजा के लिए अंजू ने कितनी बार दिल्ली के पाकिस्तान हाई कमिशन पर चक्कर काटे थे? ये भी कई बड़े सवाल हैं। पाकिस्तान से पाकिस्तान तक अंजू सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही है। पाकिस्तान ने पूछा कि कहा जा रही हो? जवाब मिला। जैपूर। ये अंजू का पहला जूट था। अंजू जैपूर नहीं बलकि दिल्ली जा रही थी। अर्विंद का दूसरा सवाल था जैपूर में क्या काम है? जवाब मिला। ये भी जूट था क्योंकि जैपूर में उसकी कोई सहेली नहीं थी। पती को जैपूर में सहेली से मिलने की बात कहकर अंजूट दिल्ली से निकले। आपको पता था कि वो जाने वाली है पाकिस्तान? नहीं मेरे को इस मामले में पता ही नहीं है। उसका पती अर्विंद यही कह रहा है कि मेरी पत्नी मुझे जूट बोलकर भीवाडी से पाकिस्तान पहुँच गए। 22 जुलाई तक उसकी पत्नी वाटसेप पर बात करती रही। लेकिन उसे भनक तक नहीं लगने थी कि वो कहां है। अंजू पाकिस्तान पहुँच चोकी थी। परिवार समेथ किसी को इसकी कानो कान ख़बर तक नहीं थी। क्या यह हो सकता है कि इससे पहले भी वह पाकिस्तान गई हो। कुछ याद है कि इससे पहले लंबी चुट्टी पर उक थी। इस बीच मीडिया में खबर आई कि राजस्थान की एक महिला पाकिस्तान पहुंच गए ये अंजू ही थी जब भिवाडी में अंजू के पती अर्विंद को इसका पता चला तो उसने अंजू को वाटसप कॉल किया उसने अंजू से पूचा तुम कहा हो जवाब मिला लहौर हूं अपनी सहेली के पास अंजू ने यहां दो जुट बोले पहला कि वो लाहौर में है और दूसरा कि वो सहेली के घर पर है, जबकि 22 जुलाई को ही नसरुला उसे पाकिस्तान में ख़बर पक्तूनफ़ा के जलाग दीर बाला में अपने खर ले गया था। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक नस्रुल्ला और अंजु दोनों ने पाकिस्तान में पुलिस को बताया कि वो एक दूसरे से प्यार करते हैं, शादी करना चाहते हैं, इसलिए वो पाकिस्तान में मिलने आई है, वहीं अंजु ने खुद को पुलिस को इसाई धर्म से तल्ल प्रकने वाली तलाग शोदा महिला बता है। लेकिन भारत की मीडिया को अंजू कुछ और ही कहानी सुना रही है। हैरानी इस बात की है कि तीन दिन पहले ही नस्रोला ने पाक मीडिया से कहा था कि अंजू सगाई करने के लिए पाकिस्तान आई है। और वीजा खत्म होने से पहले वो भारत लोटेगी और अगली बार जब आएगी तो उनका निकाह होगा। पे तो वो सिरफ और सिरफ अपर दीर एक खास पार्ट के लिए आई वी है और वो सिरफ और सिरफ तीस दिन का वेजा है। और एलाव मेरे खाल में 14 यार 16 दिन का वो एलाव है या। अंजू का मामला निजी मामला है। उनका अपना निजी मामला है। पीजेपी प्रबक्ता संबित पात्वा ने राहुल गांधी और विपक्ष के गटबंधन आई एंडिया पर निशाना साधा है। नाम में इंडिया क्या डाल दिया है राहुल गांधी जी को ऐसा लग रहा है कि चुनावी जीत गए। नाम से नहीं काम से होता है। काम चोरी का नाम इंडिया तो सोच रहे है कि कमाल हो जाएगा। काम घोटाले का नाम इंडिया रख दिया है तो सोच रहे हैं कि लोग गुमरा हो जाएंगे काम भष्ठाचार का और नाम इंडिया रख दिया है तो सोच रहे हैं कि 2024 का चुनाव जीत जाएंगे अभी भी देश के जहन में 2G, स्पेक्टरम घोटाला, CWG, कोल घोटाला ये सारे घोटाले अभी भी लोगों के जहन में साफ तरह से अंकीत है